हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Oval Invincible women's versus Welsh Fire women's के बीच में the hundred women's का सोलहवां मुकाबला जो खेला जाएगा। तो क्या इस मैच में प्लेयर्स के स्टैट्स हैं, कौन से प्लेयर्स आपको पिक करने चाहिए अपनी फैंटेसी टीम में, किन को इग्नोर करना चाहिए, कौन से दो बड़े प्लेयर हैं जो इस मैच में वापसी कर सकते हैं, अगर वो खेलते हैं तो उनकी इंपॉर्टेंस कितनी होगी, सब कुछ आपको वीडियो में मैं समझा दूंगा। वीडियो बिल्कुल आपको लग कर देखना है, बहुत छोटा सा वीडियो होगा बट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। अच्छा, जिन लोगों ने अभी तक Fan2Play पर रजिस्टर नहीं किया है वो ज़रूर रजिस्टर कर लें, क्योंकि तकरीबन आज पॉसिबिलिटी है कि the hundred tournament जो है वो यहाँ पर भी आ सकता है और अगर यहाँ पे the hundred tournament आ जाता है तो आपके लिए बहुत प्रॉफिट हो सकता है, क्योंकि आप यहाँ पे दो प्लेयर, तीन प्लेयर और चार प्लेयर की फैंटेसी टीम भी बनाकर खेल सकते हैं, जो कि एक बहुत अच्छा फीचर यहाँ पे मुझे लगा है चैलेंज फैंटेसी का। सो दो तीन चार प्लेयर की टीम अगर आप the hundred में बना पाते हैं तो मेरे हिसाब से आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पे ले सकते हैं, क्योंकि तकरीबन एक से दो प्लेयर ही ऐसे होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं दोनों ही टीमों में और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की भी बेस्ट ऑप्शन होते हैं। तो दो प्लेयर की टीम्स तो आपकी चलने चलना ही चलना है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आप जल्दी से साइन अप कर लीजिएगा ताकि जब भी the hundred league आ जाए तो आप उसका फ़ायदा उठा सके। साथ ही साथ जब आप यहाँ पे साइन अप करें तो FX refer code लगा दीजिएगा ताकि आपको फ्री एंट्रीज मिलती रहें, फ्री गिव अवेज मिलते रहें, plus hundred percent bonus usable league भी आपको दिखे, क्योंकि FX यूज़र्स के लिए वो चीज़ें वैलिड है। तो FX यूज़र बनना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है अगर आप हर मैच में कुछ फ्री एंट्रीज पाना चाहते हैं तो। अब बात करते हैं इस मैच की, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधे सीधे आर्टिकल पे चलते हैं और देखते हैं प्लेयर्स के क्या कुछ स्टैट है। सबसे पहले अगर हम बात करें Venue की, तो Venue रहेगा Kennington Oval London, जहां पे पहला मुकाबला भी Oval invincible women's ने खेला था। फर्स्ट मैच जो था the hundred women's का वो यहीं इसी Venue पे खेला गया था और उसमें स्कोर बना था तकरीबन 138 से 140 के आसपास का। अच्छा, ये मैच आज खेला जाएगा साढ़े सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से। दोनों टीमों को अगर आप कंपेयर करें तो ओवल इनविंसिबल थोड़ी सी स्ट्रांग है, खास करके अगर इनके दो बड़े प्लेयर जो हैं मरीजाना काप हैं और शबनम इस्माइल हैं, अगर वो वापसी कर जाती हैं तो वन साइडेड विनिंग हो सकती है Oval invincible वुमेंस की, वैसे ही काफ़ी स्ट्रांग है। वेल्श फायर वुमेंस थोड़ी सी कमज़ोर लग रही है क्योंकि ओवरऑल टीम इनकी उतनी अच्छी नहीं है। Pitch Report की बात करें तो जनरली यहाँ पे एक high-scoring game आपको देखने को मिलता है और the hundred match के हिसाब से यहाँ पे 140 से 150 तक आपको देखने को मिलेगा, जो फर्स्ट मैच में भी आपको वुमेंस के देखने को मिला था। तो 140 से 150 एक काफ़ी अच्छा स्कोर रहेगा। बॉलर्स को उतनी हेल्प नहीं रहेगी। पेसर्स ने पिछले बार यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, तो एक्सपेक्टेशन करेंगे कि पेस बॉलर्स जो हैं तेज़ गेंदबाज हैं वही यहाँ पे कारगर होंगे। साथ ही साथ जो स्पिन बॉलर हैं उनको इतनी हेल्प यहाँ पे मिली नहीं थी पिछले मैच में, सो I think उनको हेल्प हेल्प जो रहेगी वो थोड़ी कम ही मिलेगी। तो आप पेसर्स को अपनी टीम में कोशिश कीजिएगा लेने की, प्लस जो अच्छे बैट्समैन, टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन हैं उनको अपनी टीम में लेने की कोशिश करिएगा। कंटिन्यू रीडिंग पर क्लिक करते हैं और आगे का परफॉर्मेंस देखते हैं।
तो अभी पिछले मैच का अगर हम परफॉर्मेंस देखें ओवल इनविंसिबल वुमेंस का, उसी प्लेइंग इलेवन के हिसाब से परफॉर्मेंस देखें तो क्या कुछ परफॉर्मेंस प्लेयर्स का है, एक बार उस पर नज़र डाल लेते हैं ताकि आपको प्लेयर्स को लेने में और छोड़ने में आसानी हो। सबसे पहले बात करेंगे इनके ओपनिंग पेयर की। सो जॉर्जिया एडम्स ओपन करेंगी एलिस कैप्सी के साथ, जिसमें जॉर्जिया एडम्स का बैटिंग एवरेज टी ट्वेंटीज़ में इतना अच्छा नहीं है, अठारह का इनका बैटिंग एवरेज रहता है। और आखिरी कुछ टी ट्वेंटी मैचेस इनके जो रहे हैं उसमें अट्ठाईस, दो, ग्यारह, तीन, पचास ये इनकी कुछ परफॉर्मेंसेज हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में। द हंड्रेड की जो तीन मैचेस खेले उसमें छब्बीस, शून्य, बारह ये तीन मैच का इनका परफॉर्मेंस है, बॉलिंग करती नहीं है। तो यहाँ पे जॉर्जिया एडम्स जो है मेरे हिसाब से आपके लिए थोड़ी एवरेज पिक रहेंगी। बैटिंग पोजीशन बहुत अच्छा है बट फॉर्म जो है वो उतना अच्छा नहीं है, प्लस कैरियर स्टेट भी उतने अच्छे नहीं है। फिर बात करते हैं एलेक्स कैप्सी की। इनके मुझे कुछ खास स्टेट्स तो नहीं मिले बट इनके आखिरी कुछ तीन चार मैचेस जो हैं द हंड्रेड और टी ट्वेंटी के वो मुझे मिले हैं, जिसमें इनका परफॉर्मेंस जो है वो आप कह सकते हैं ठीक ठाक है और जीएल में ये आपके लिए बहुत अच्छी कारगर साबित हो सकती है क्योंकि थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेती हैं। मात्र सोलह साल की हैं, ज़्यादा इनके पास एक्सपीरियंस है नहीं बट फिर भी एक काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर हैं। लास्ट कुछ हंड्रेड मैचेस देखें तो लास्ट मैच में ही आठ रन लगाए और दो विकेटें झटकी थी। उसके पहले फिफ्टी नाइन रन की पारी खेली, बॉलिंग नहीं करी। उसके पहले चार रन की पारी खेली और बॉलिंग नहीं करी। तो बॉलिंग करती हैं तो विकेट टेकर प्लेयर हैं ये। टी ट्वेंटीज़ में जो आखिरी तीन मैचेस इनके रहे उसमें भी देख सकते हैं कि तीन बार बॉलिंग करी है और एक बार तीन विकेटें निकाली हैं। तो इम्पैक्ट डालती हैं बैटिंग से भी अपनी और बॉलिंग से भी। तो कभी भी आपके लिए जीएल के लिए बहुत अच्छी पिक रहेंगी और स्मॉल लीग में भी एक काफ़ी आपके लिए ठीक ऑप्शन हो जाती हैं। नंबर तीन पे सारा ब्राइस आएंगी जो टीम की विकेट कीपर भी हैं। उनतीस का इनका बैटिंग एवरेज है। अगर हम बात करें जॉर्जिया एडम्स के कंपैरिजन में तो सारा ब्राइस का बैटिंग एवरेज जो है, देखिए मैचेस लगभग सेम खेले हैं और रन्स का अंतर आप देख सकते हैं कि रन्स यहाँ पे जो जॉर्जिया एडम्स के हैं वो चार सौ दस हैं छत्तीस मैच में और मात्र अड़तीस मैच में सारा ब्राइस के सात सौ चौंसठ रन हैं। एवरेज भी देखिए यहाँ पे अठारह का बैटिंग एडम्स का है और उनतीस का सारा ब्राइस का है। स्ट्राइक रेट दोनों का लगभग बराबर है और टी ट्वेंटी मैचेस में कुछ आखिरी परफॉर्मेंसेस देखें तो ब्राइस का परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर है, ठीक है। आप अगर ओवरऑल भी देखेंगे तो सारा ब्राइस थोड़ी बेटर है, प्लस विकेट कीपर बैट्समैन है तो विकेट कीपरिंग के भी आपको पॉइंट दे सकती हैं। अभी देखिए द हंड्रेड मैचेस में जो आखिरी कुछ मैचेस खेले उसमें उनतीस रन लगाए पिछले मैच में, प्लस दो कैचेज इन्होंने दिए। तो यहाँ पे एडम्स ने छब्बीस रन लगाए और यहाँ पे ब्राइस ने उनतीस लगाए, यानी कि देखिए तीन रन वैसे भी ज़्यादा बनाए प्लस दो कैचेस लिए, यानी कि सोलह पॉइंट के आसपास ज़्यादा दिए। तो यहाँ पे विकेट कीपर को लेने का हमेशा एक फ़ायदा आपके पास होता है कि ये आपको एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकता है। प्लस उसके पहले वाले मैच में इनकी बैटिंग नहीं आई थी, विकेट कीपिंग से भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दी। उसके पहले वाले मैच में भी सारा ब्राइस बैटिंग करने नहीं आई, बट एक कैच और एक स्टंपिंग किया था, यानी कि आठ पॉइंट हो गए यहाँ पे कैच के और बारह पॉइंट स्टंपिंग, यानी कि बीस पॉइंट तो उन्होंने सिर्फ विकेट कीपिंग से दे दिए थे। तो कभी-कभी होता है ऐसा कि सारा ब्राइस जैसे कोई विकेट कीपर होता है तो वो आपको पंद्रह बीस पॉइंट एक्स्ट्रा देने की क्षमता रखता है, चाहे वो बैटिंग करे चाहे ना करे। तो ये एक एक्स्ट्रा एडवांटेज आपके पास रह सकता है। फिर आती हैं फ्रान विल्सन, बैटिंग एवरेज इनका तेईस का है, एडम से बढ़िया है, ब्राइस से ख़राब है, बट अगर रिसेंट फॉर्म देखें तो इनका भी कुछ खास फॉर्म नहीं है। द हंड्रेड में भी पिछले तीन मैचेस से बिल्कुल भी नहीं चल रही हैं।
फिर आती हैं वैन निकर्क, एकमात्र अच्छी प्लेयर मैं बोलूँगा अभी इनकी टीम में जो बची हुई बैटिंग अच्छी कर सकती हैं वो यही है। अगर हम बात करें Oval invincible invincible वुमेंस की, तो अगर मरीजाना कैप और शबनम इस्माइल वापसी नहीं करती हैं तो इनके जीतने के चांसेस थोड़े से कम ज़रूर हो जाएंगे। अगर वो खेलेंगे तो फिर कंफर्म विनिंग Oval invincible की रहेगी, क्योंकि वो बैटिंग में भी स्ट्रेंथ बढ़ाएंगी, जैसे कि आपको पता है काप अच्छी खासी बैटिंग भी करती हैं और बॉलिंग में तो बहुत अच्छी हैं। निकर्क जो है वो मेनली इनका सेक्शन जो है वो बॉलिंग का है, बट क्योंकि टीम की बैटिंग उतनी दमदार है नहीं तो इनसे कुछ ना कुछ बैटिंग आप एक्सपेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। 24 का बैटिंग एवरेज हो, होल्ड करती हैं टी ट्वेंटीज़ में, साथ ही साथ 169 विकेटें हैं 178 मैचेस में। इसके अलावा आखिरी कुछ टी ट्वेंटी मैचेस देखें तो लास्ट टी ट्वेंटी मैच में तीन रन बनाए हैं और एक विकेट लिया है चौंतीस रन देकर। उसके पहले वाले मैच में सत्रह रन, शून्य विकेट छत्तीस रन देकर, पैंतालीस रन, एक रन अठा एक विकेट अठारह रन देकर, इकतीस रन, दो विकेट चौबीस रन देकर, दस रन, एक विकेट अट्ठाईस रन देकर। तो लगभग आप देखेंगे मोस्ट ऑफ the matches में विकेट तो इनको मिली है, रन थोड़े से ज़रूर कभी-कभी कम इनके बन जाते हैं, बट निकर्क ओवरऑल आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक होंगी। The hundred matches की बात करें तो आखिरी कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस देख लीजिए। आखिरी मैच में सत्ताईस रन बनाए थे, विकेट नहीं मिली, शून्य पे चौदह था। उनतीस रन बनाए प्लस तीन विकेटें ली तीस रन देकर, छप्पन रन बनाए, शून्य विकेटें ली सोलह रन देकर। तो आप देख सकते हैं दो मैचेस में लास्ट के तीन मैचेस में से दो में परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा है और एक में परफॉर्मेंस एवरेज है। तो निकर्क आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक होंगी कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए। फिर आती हैं मैडी विलियर्स। मैडी विलियर्स थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकती है, क्योंकि आपको पता है इनविंसिबल का बैटिंग ऑर्डर जो है वो उतना मजबूत नहीं दिख रहा है, तो मैडी विलियर्स की थोड़ी बहुत बैटिंग आने के चांसेस भी हैं। प्लस इकतीस इनिंग में पच्चीस विकेट इनके नाम पे, इंटरनेशनल लेवल पे भी काफ़ी मैचेस खेले इंग्लैंड के लिए, तो मेरे हिसाब से ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। एक्सपीरियंस थोड़ा सा है इनके पास। The hundred matches में भी पिछले तीन मैचेस में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी इनकी देखने को मिल रही, कंसिस्टेंटली विकेटें निकाल रही हैं और इकोनॉमिकल भी हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ये आखिरी तीन मैच का इनका परफॉर्मेंस है, जो कि इंटरनेशनल लेवल का जो अभी इंग्लैंड वुमेन्स इन्होंने खेला था। Tash Farrant left arm medium pacer हैं, उनचास मैचेस में इक्यावन विकेटें हैं। टी ट्वेंटी मैचेस में परफॉर्मेंस इनके उतने अच्छे नहीं हैं आखिर कुछ अगर हम देखें तो, बट the hundred matches में बहुत अच्छा खेल रही हैं। लगभग आप देखिए हर मैच में दो से तीन विकेटें लेके जा रही हैं और इकोनॉमिकल भी काफ़ी हैं ताश फरांट। इसके बाद आते हैं ग्रेस गिब्स। ग्रेस गिब्स के बारे में आपको बता दूं कि अगर इनकी मेन बॉलर खेलेंगे तो या तो ग्रेस गिब्स जो हैं वो बॉलिंग करेंगी ही नहीं या कम करेंगी। 16 मैच में जो इन्होंने टी ट्वेंटी के खेले थे, पहले पहले की बात कर रहा हूँ थोड़ा, 16 मैच में चार बार बॉलिंग करके चार विकेट निकाली थी। आमतौर पे बॉलिंग कम करती हैं। देखिए the hundred match में भी शुरुआती मैच में एक मैच में बॉलिंग नहीं करी थी, उसके बाद दो मैच में बॉलिंग करी है, लास्ट मैच में दो विकेटें ज़रूर निकाली हैं, बट ये हमेशा ऐसा नहीं कर पाएंगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर बॉलिंग करती हैं कंप्लीट तो तो विकेट मिलने के चांसेस इस पेसर के रहेंगे, बट अगर बॉलिंग कम मिली या फिर नहीं मिली तो फिर गड़बड़ हो सकती है। इसके बाद आती हैं जो जोआन गार्डनर। जॉनी गार्डनर ग्यारह इनिंग में आठ विकेटें इनके नाम पे हैं। आखिरी टी ट्वेंटी मैचेस में आप देखें तो परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है, तीन मैचेस में दो बार विकेटें हैं। The hundred matches में पिछले मैच में ना बैटिंग करी ना बॉलिंग करी, उसके पहले वाले मैच में एक बार बैटिंग करके नौ रन बनाए थे। आपकी कोई काम की प्लेयर मेरे हिसाब से नहीं है, इनसे बेटर तो ग्रेस गिब्स है।
फिर आती हैं एवा ग्रे, अड़तीस मैच में मात्र दस विकेटें हैं इनकी, एक पे तैंतीस, शून्य पे चौदह, ये इनके आखिरी दो टी ट्वेंटी मैच हैं और आखिरी हंड्रेड मैच में शून्य पे सात इनका परफॉर्मेंस था, ये भी कोई खास प्लेयर नहीं है। इसके बाद आती हैं Danielle Gregory, leg break bowler हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आखिरी तीन मैचेस इनके जो हैं उसमें दो में परफॉर्मेंस अच्छा आया है, हंड्रेड मैचेस में एक मैच में भी परफॉर्म नहीं आया, परफॉर्मेंस नहीं आया। तो अगर खेली ओवल इनविंसिबल से मरीजना कैप, शबनम इस्माइल तो तो ओवल इनविंसिबल है स्ट्रॉन्ग, बट अगर नहीं खेली वो तो फिर यहाँ पे वेल्श फायर के विल करने के चांसेस काफ़ी हाई होंगे। वेल्श फायर की बात करें तो यहाँ पे ब्रायन स्मिथ ओपन करेंगी मैथ्यूज़ के साथ, जिसमें ब्रायन स्मिथ का बैटिंग फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। 2019 तक का इनका स्टैट मुझे मिला है कैरियर का, हालांकि उसके बाद उन्होंने काफ़ी अच्छी क्रिकेट खेली है, बट फिर भी ओवरऑल देखें तो बैटिंग में आप ब्रायन स्मिथ से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखा करें, क्योंकि ये बैटिंग में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं, बट बॉलिंग में परफॉर्मेंस इनकी ज़रूर थोड़ी सी ठीक रहती है। आखिरी कुछ हंड्रेड मैचेस की बात करें तो लास्ट मैच में तीन रन बनाए थे, एक विकेट लिया था। उसके पहले वाले मैच में एक रन बनाया, कोई विकेट नहीं ली। उसके पहले वाले मैच में उन्नीस रन बनाए, एक विकेट ली। तो परफॉर्मेंस देखें ब्रायन स्मिथ का तो कुछ खास नहीं चल रहा है टी ट्वेंटीज़ में भी और हंड्रेड द हंड्रेड लीग में भी। तो ये आपके लिए मेरे हिसाब से थोड़ी एवरेज पिक होंगी और वाइस कप्तानी की ऑप्शन शायद उतनी अच्छी ना हो आपके लिए, इनसे बेटर ऑप्शन आपके लिए निकर्क हो सकती हैं। इसके बाद बात करते हैं हेली मैथ्यूज़ की, तो right handed batsman plus right arm off break bowler हैं हेली मैथ्यूज़। 140 मैच में 18 का बैटिंग एवरेज होल्ड करती हैं, प्लस इंटरनेशनल मैचेस भी अभी रिसेंटली काफ़ी खेल के आई हैं, तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस इनके पास है, प्लस फॉर्म काफ़ी अच्छा है। द हंड्रेड मैचेस में देखिए आखिरी तीन मैचेस से बैटिंग में लगातार रन्स कर रही हैं, प्लस बॉलिंग में भी पिछले तीन मैच में दो बार इन्होंने विकेटें निकाली हैं। तो ओवरऑल सबसे बढ़िया प्लेयर जो अभी दोनों टीमों में है वो आपके लिए हेली मैथ्यूज़ ही हैं, क्योंकि इनका फॉर्म बहुत बढ़िया है, प्लस इनके पास एक्सपीरियंस देखिए कितना ज़्यादा है, 140 मैचेस खेली हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, कई प्लेयर्स के मिला के भी 140 नहीं होंगे शायद, तो मैथ्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट। फिर रेडमैन आती हैं, ब्रायन स्मिथ से बेटर बैट्समैन जो है वो आपके लिए रेडमैन हो सकती हैं, ऑस्ट्रेलियन ओरिजिन की प्लेयर हैं, इकहत्तर मैच में 1200 समथिंग रन है, एवरेज इनका 23 का बनता है, इनसे ब्रायन स्मिथ से बेटर है, स्ट्राइक रेट निन्यानवे का ही है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अभी कुछ जो मैचेस आखिरी खेल के आए हैं उसमें फॉर्म इनका काफ़ी बढ़िया है, देखिए बाकी प्लेयर्स के मुकाबले फॉर्म जो है बहुत तगड़ा है, प्लस अभी ओडीआई मैचेस की तो मैंने मेंशन करे नहीं रिकॉर्ड, उसमें भी बहुत तगड़ा खेल के आई रेडमैन। तो रेडमैन किसी भी दिन आपको पचास साठ या सौ रन तक की पारी खेल के दे सकती हैं, ये मैं आपको बता सकता हूँ, क्योंकि इनका फॉर्म बहुत लीथल चल रहा है। तो रेडमैन आपको हमेशा टीम में पिक करनी है, टॉप थ्री में आती हैं बैटिंग करने, यानी तीन नंबर पर बैटिंग करने आती हैं। ब्रायन स्मिथ से बेटर बैट्समैन है। आखिरी तीन हंड्रेड मैचेस में बात करें तो अड़तीस, पंद्रह और सोलह रन की पारी खेली है, बट अभी तक अपना बेस्ट इन्होंने नहीं दिया है। फिर आती हैं सारा टेलर, थोड़ा सा बैटिंग में डाउन आ रही हैं और एक आध दो मैच जो मिले खेलने उसमें कुछ परफॉर्मेंस भी नहीं कर पाई, बट फिर भी ओवरऑल बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, बहुत ज़्यादा अच्छी प्लेयर मानी जाती हैं। एक टाइम सब इनको कैप्टन बनाते थे जब ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, अभी तो चार पे बैटिंग कर रही हैं, चार पे थोड़ी परफॉर्मेंस आप देखिए, क्योंकि हेली मैथ्यूज बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं रेडमैन परफॉर्म करने के लिए, ब्रायन स्मिथ तो चलिए जल्दी थोड़ा बहुत आउट हो जाती हैं, बट ये दो प्लेयर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जिसके चलते सारा टेलर के चांसेस बैटिंग आने के थोड़े से कम रहते हैं। और अभी फिलहाल बहुत टाइम से डोमेस्टिक में टी ट्वेंटीज़ वगैरह खेले नहीं, तो थोड़ा सा जमने में भी टाइम लगेगा।
ओवरऑल सारा टेलर बहुत अच्छी प्लेयर है, विकेट कीपिंग से भी आपको काफ़ी पॉइंट दे सकती हैं। आखिरी दो टी ट्वेंटी मैचेस आप इनके देखिए, बैटिंग एवरेज देखिए और आखिरी दो टी ट्वेंटी मैच देखिए तो ये देखिए ग्यारह रन, दो कैचेज, एक स्टंपिंग, दो कैचेज यानी कि सोलह पॉइंट, स्टंपिंग यानी कि बारह पॉइंट, यानी टोटल टोटल आपको आप अट्ठाईस पॉइंट इन्होंने दे दिए हैं सिर्फ विकेट कीपिंग से। तो ये होता है एक अच्छा विकेट कीपर जो आपको बीस पच्चीस पॉइंट एक्स्ट्रा सिर्फ विकेट कीपिंग से दे सकता है, जो सारा ब्राइस कर सकती हैं। प्लस उसके पहले वाले मैच में तैंतालीस नॉट आउट और एक कैच रहा है। तो टी ट्वेंटीज़ में तो आखिरी दो मैचेस इनके अच्छे हैं। द हंड्रेड मैचेस में अगर हम देखें तो लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई, प्लस विकेट कीपिंग का कोई पॉइंट नहीं दिया, इसलिए लोग शायद इनको पिक नहीं कर रहे होंगे। बट उसके पहले वाले मैच में भी जीरो पे आउट हो गई, एक कैच लिया, आठ पॉइंट मान लीजिए। उसके पहले वाले मैच में अठारह रन, ना कैच ना स्टंपिंग, तो थोड़े से कम पॉइंट इनके चल रहा है भी द हंड्रेड लीग में। बट ओवरऑल काफ़ी एक्सपीरियंस, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं सारा टेलर। फिर आते हैं सोफी लव पे। सोफी लव का फॉर्म कुछ खास नहीं है, बाईस का बैटिंग एवरेज है और रिसेंटली टी ट्वेंटीज़ में कुछ परफॉर्मेंस खास है नहीं और हंड्रेड मैचेस में भी कुछ खास नहीं कर पाई हैं। लगभग आपके लिए कुछ काम की प्लेयर नहीं है। अगर आपको जीएल वगैरह ट्राई करना है तो एक आध टीम में रख सकते हैं। इसके बाद आती हैं Georgia Hennessy, right handed batsman, right arm fast medium bowler हैं। टी ट्वेंटीज़ में आखिरी तीन मैचेस अगर हम देखें तो शून्य प्लस शून्य पे ग्यारह, ग्यारह not out plus do not ball, अट्ठारह प्लस जीरो पे तेईस। तो आप देखेंगे पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच इनके अच्छे नहीं हैं, बट द हंड्रेड मैचेस में आखिरी तीन मैचेस अगर हम उनको उठा के देखें तो लगातार एक तो बॉलिंग कर रही हैं, वो इनके पास एक अच्छा स्कोप है, अच्छी बॉलर हैं, ऐसी वैसी बॉलर नहीं, अच्छी बॉलिंग कर रही हैं, दो विकेट निकाले आखिरी मैच में, प्लस कभी कभी रन्स वगैरह भी लगा देती हैं। तो ओवरऑल एक काफ़ी इंपैक्टफुल प्लेयर आपके लिए साबित हो सकती हैं, डिसेंट ऑलराउंडर है, टीम में लेकर चलिएगा। फिर आती हैं पेपा क्लेरी, ये भी आपके लिए थोड़ी बहुत बैटिंग कर सकती हैं, प्लस बॉलर काफ़ी अच्छी हैं, शुरुआत करती हैं, पावर प्लेस में बॉलिंग स्टार्ट हो जाती है इनकी। आखिरी टी ट्वेंटी मैच में अगर हम देखें दो पे बीस डू नॉट बॉल और एक पे चालीस, इनके आखिरी तीन मैच के परफॉर्मेंस है। द हंड्रेड मैचेस जो रहे आखिरी तीन, उसमें शून्य पे बीस, एक पे सत्ताईस और एक पे चौदह, यानी कि पिछले तीन मैच में दो बार विकेट निकाली हैं पेपा क्लेरी ने, बट फिर भी बाकी प्लेयर्स के मुकाबले काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहेंगी। केटी जॉर्ज अभी बॉलिंग कम ही कर रही हैं या फिर नहीं कर रही हैं, आप ये देख सकते हैं यहाँ से पिछले तीन मैचेस जो टी ट्वेंटी में है उसमें भी इन्होंने बॉलिंग नहीं करी और पिछले द हंड्रेड मैचेस जो इन्होंने खेले उसमें भी इन्होंने बॉलिंग नहीं करी। तो आई थिंक फिटनेस ज़्यादा इशू इनका है नहीं, बट अभी ये बॉलिंग कर नहीं रही हैं क्योंकि देखिए द हंड्रेड मैचेस के पहले टी ट्वेंटी मैचेस हुए उसमें भी एक भी बार बॉलिंग इन्होंने नहीं करी है। तो अब देखना पड़ेगा ये एज अ बॉलर खेल रही हैं कि इनका क्या दिक्कत है, ठीक है। तो वही है कि अगर जॉर्ज खेलती हैं तो आप इनको पिक कर सकते हैं, बट वही है कि रिस्की रहेगा। जेल वगैरह में ट्राई करते रहिए, जिस दिन बॉलिंग करेंगी हो सकता है विकेटें विकेटें निकाल दें, बट अभी तो ये बॉलिंग नहीं कर रही हैं, दोनों ही फॉर्मेट हम देख चुके हैं और लगभग आखिरी छः मैचेस से बॉलिंग इन्होंने करी ही नहीं है बिल्कुल भी। फिर आती हैं एलेक्स ग्रिफिथ, टी ट्वेंटी में फॉर्म इनका ठीक है, दो पे अट्ठाईस डू नॉट बॉल, एक पे चौबीस इनके तीन मैच के परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी में और द हंड्रेड में पिछले तीन मैचेस में एक बार बॉलिंग नहीं करी, एक बार विकेट नहीं मिली, एक बार एक विकेट निकाली है। तो ओवरऑल डिसेंट परफॉर्मेंस है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। फिर बात करते हैं निकोल हार्वी की। हार्वी देखिए द हंड्रेड लीग में भले ही तीन मैच में एक ही विकेट ले पाई हूँ, बट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आखिरी तीन मैचेस में हर बार विकेटें ली हैं। बॉलिंग एक्शन इनका जो है वो थोड़ा सा अलग है, गूगली बॉलर हैं और विकेट टेकर बॉलर हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तो उस हिसाब से आप इनको तो ज़रूर ट्राई करिएगा। एलिस ग्रिफिथ, केटी जॉर्ज, इन सब पे मुझे उतना भरोसा नहीं है जितना निकोल हार्वी से एक्सपेक्टेशन जीएल वगैरह में रहती है, तो इनको ट्राई कर सकते हैं। फिर आती हैं हाना बेकर। आखिरी तीन चार टी ट्वेंटी मैचेस की अगर हम इनकी बात करें तो चार मैच में एक बार विकेट मिली है लास्ट चार मैच में, प्लस द हंड्रेड में आखिरी मैच में कोई इनको विकेट नहीं मिली। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनकी बॉलिंग में भी इतना कुछ दम नहीं है। तो यहाँ पे हमने दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन सब कुछ देख लिया है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे हमारी ड्रीम इलेवन टीम की। सो गाइज अभी की प्लेइंग इलेवन जो है उसके हिसाब से मेरी ये टीम बनी है, बट ध्यान रखिएगा ओवल इनविंसिबल के अगर वो दो प्लेयर आ जाते हैं मरीजाना कैप और शबनम इस्माइल, तो हंड्रेड परसेंट जो है वो ओवल इनविंसिबल जीतेगी। अभी भी देखिए मैच जो है वो थोड़ा सा ओवल के फेवर में इसलिए हो जाता है क्योंकि ओवल के पास अच्छे बैट्समैन हैं टॉप ऑर्डर में, जिसमें एक तो आती हैं हेली मैथ्यूज़, इस एक आ जाती हैं, सॉरी यहाँ पे मैंने गलत बोल दिया, मैडी विलियर्स वाली टीम है ये, आ, इनके पास कैप्सी हैं, यंगस्टर हैं बट अच्छी प्लेयर हैं। यहाँ पे निकर इनके पास ऑप्शन में है, प्लस यहाँ पे अभी आ, ब्राइस जो है वो उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, जॉर्जिया एडम्स उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, बट ओवरऑल बैट्समैन इनके पास काफ़ी ज़्यादा हैं शुरुआत में, ठीक है। निकर्क वगैरह वगैरह हैं और कैप्सी वगैरह भी काफ़ी अच्छा कर लेती हैं, और बॉलिंग इनके पास थोड़ी सी बेटर यहाँ पे देखने को मिल रही है ताज फरेंट और विलियर्स के रूप में। कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी मैं दूंगा यहाँ पे हेली मैथ्यूज़ को, क्योंकि आपको पता है फॉर्म भी साथ में है, स्टैट भी सबसे ज़बरदस्त है, तो इन्हीं के साथ आपको जाना चाहिए। अब बारी आती है वाइस कैप्टनसी की, तो बहुत से लोग हो सकता है कंफ्यूज हों कि ब्रायन स्मिथ को लें कि डैन निकर को लें, बट ध्यान रखिए ब्रायन स्मिथ ओपन ज़रूर करती हैं बट उतना अच्छा क्रिकेट नहीं खेल रही हैं अभी फिलहाल कुछ टाइम से, प्लस इनका बैटिंग एवरेज भी इतना खास नहीं है, तो बैटिंग में इनसे एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है नहीं, बॉलिंग में भी परफॉर्मेंस थोड़ा सा इनका एवरेज ही चल रहा है। बट निकर्क जो है वो बैटिंग में बहुत अच्छा कर सकती हैं, प्लस बॉलिंग में ये हमेशा परफॉर्म करती हैं, तो उस हिसाब से आप इनको वाइस कैप्टन रख सकते हैं और ब्रायन स्मिथ को वाइस कैप्टन ना रखें तो आपके लिए मेरे हिसाब से तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जीएल वगैरह में ज़रूर रोटेट कर सकते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, क्योंकि जो भी प्लेयर टीम के लिए ओपन करता है वो कभी भी अच्छा भी खेल सकता है, तो जीएल वगैरह में ट्राई कीजिए आप ब्रायन स्मिथ को, बट स्मॉल लीग खेल रहे हैं तो हेली मैथ्यूज और निकर आपके लिए बहुत अच्छी ऑप्शन है। प्लस अगर मरीजना काप खेलती हैं तो फिर आपको उनको टीम में ज़रूर पिक करना है। उस कंडीशन में आप या तो सरा टेलर या फिर ब्राइस को हटाकर आप उनको टीम में जगह दे सकते हैं। तो गाइस जब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Fantasy Xpress को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, उस वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Okay guys, bye, best of luck.